प्रियागराज जनपस से बड़ी खबर आपको बता दे जहां के कर्चना थानाक्षेत के बुंडा चौकी के अंतरगत भड़ेवडा ग्राम सभा में दबंगों ने एक गरीब परिवार को जम कर पीटा बता दे पूरा मामला चार मार्च का बताया जा रहा है दरासल दबंगों के द्वारा दबंगई के चलते एक गरीब परिवार के बेटे को बिना किसी वज़ा के पीटा बताया जा रहा है कि आए दिन इन दबंगों के द्वारा गाउं में लोगों को पीटा जाता है उन्हें प्रतारित किया जाता है बता दे इस मामले में पीडित परिवार ने कर्चना थाने में तहलीर दे कर उचित कारवाई की मांग की है बता दे कोई पहला मामला यहां का नहीं है आये दिन ऐसे मामले सामने आते रहते हैं इंडिया रोटी फोर डिस सैवन लाइब टीवी के लिए प्रियाग राज से वैभो शांकर की रिपोर्ट हुमारा नाम सुभम है क्या हुआ था आपके साथ में हम लोग काम कर रहे थे छट पे और मंदील के पास वह आउन यहां पर आ हैं दूट पांच हैं लोग हम लोग को बहुत माहरें डूकान पे क्या काम कर रहे थे आप लोग क White हम लोग इससुपात तो रही हो गिए कुछ बात नहीं थी तो को व्यक्ति थे या नाम वन लोगों का आप सब के साथ मार करें ग्राम्भर लोग थे नाम था उनका कितने लोग थे ओ लोग नोग फांच लोग थे आप भी थे जब व्युवाद हुआ था उसे सान था मैं था यह लोग कुछ नहीं पता है कि दोनों वेक्तियों को बूरी तरीके से मारा जाते हैं तकरिवान यहां से 50 मिटर दूरी पे तब लोग यहां पे भाग कराते हैं अपने पिता जी का देख पारें दोनों इनके पिता जी हैं इसे हम बात करें क्या कुछ पूरा माम लाता चाचा जी आज क भी की मार रहे हैं तो हम ने कहा कि भी कुब वारा रहे हैं टो हम जो है कर दोनों आप अ tratar पोठोर हमें यहां दोनों आपकर अपर भाग करा तकrd Yeah पेरियों का विदर्द हो रहा है और यह पूरा कपड़ा यह करें लिए फिर चक्रक्रожд कर ले जान mol तो आप क्या चाहते हैं आपको मारा गया आपके लड़के लगा दीजिए तो आप क्या चाहते हैं अपको मारा गया आपके लड़कों को मारा गया इसमें आप क्या चाहते हैं तो नहीं को देखते हैं तो फिर यहां बिज बचाव में कुछ लोग आए तो जाकर के हमारी जान बची भूंडा मोर जाने से बचे अब देख पार हैं कि कर्चना मितनी दबंगई हो रहे हैं कि घर से उठा के ले जाया जा रहा है बुरी तरीके से मारा जा रहा है आपको बता दें जा तरीक से उसे दिन हमने तहरी प्रशाषन से शाहता नहीं मिली है सवाल खड़ा होता है आपको पता अगर ऐसे ही शाहता प्रशाषन सांती पूर्वक बैठा रहेगा तो कहीं न कहीं जिस तरीके से ग्रामीड छोट छेत्र के जो दबंग लेग लोग होते हैं तो कहीं न कहीं अगर इस परिवार को प्रशाषन की मदद नहीं मिलती है तो कहीं न कहीं आने वाले समय में इनके साथ बड़ा घटना हो सकता है इन